तो आईए शुरू करते हैं next qualitative property जिसका नाम है elevation in boiling point हमने इससे पहले एक qualitative property discuss कर ली है तो अब ये next हमारी second qualitative property है जो हम इस lecture में discuss करेंगे इक पर हम फिर से आपको rewind कर देता हूँ qualitative property क्या होती है ऐसी सारी properties हमारी solution की जो के depend करती है number of mole of solute पे जो के number पे depend करे number of mole पे depend करे number of molecule पे depend करे और nature पे depend ना करे for example मैं अगर आपको कह दूँ कि एक mole हमारी urea है एक mole हमारी एक solution में एक mole urea डाल दीजिए और solution में आप क्या कीजिए एक mole ही आप डालीए glucose ठीक है तो urea भी एक mole डाला आपने glucose भी एक mole डाला तो solution की जो qualitative property होगी वो same होने वाली है इसका मतलब यह कंप यूरिया डालो या glucose डालो उस solution से उसको फरक नहीं पढ़ने वाला वो सिर्फ mole पे फरक पड़ता है और नमबर आप mole से ही पता चलता है qualitative property है अगर नमबर आप mole सेम है कोई भी चीज़ डा लिए उस पे depend नहीं करने वाली है चलिए तो qualitative property मैंने आ रही है आपको बताई हुई है definition भी उसको मैंने last lecture में discuss कर लिया था हम शुरू करते है elevation in boiling point हमारी next qualitative property है उसको तो शुरू करते है elevation in boiling point हमने देखा कि जो हमारी solution होती है अगर solution में आप non-volatile solute add करेंगे अगर किसी भी solution में आप non-volatile solute add करेंगे तो उसके add करने से vapor pressure हमारी solution क्या क्या हो जाएगा decrease हो जाएगा किसी भी solution में non-volatile solute add करने से solution का vapor pressure decrease होता है हम जानते हैं क्यों क्योंकि non-volatile solute add करने से हमारे non-volatile solute वैपर नहीं बनाता अगर non volatile solute वैपर नहीं बनाता तो definitely जो solution volatile चल रही थी जो वैपर अच्छे से बना रही थी अब खुद तो वैपर नहीं बनाएगा तो solution जो वैपर बना रही थी उसका वैपर प्रेशर भी क्या कर देगा decrease कर देगा उसको भी वैपर बनाने से रोकेगा तो जब भी solution में आप non volatile solute add करेंगे या किसी pure solvent में non volatile solute add करेंगे तो आपकी solution का जो वैपर प्रेशर है वो क्या करेगा decrease करेगा अगर वैपर प्रेशर डिक्रीज करेगा तो आपके मन में ये ख्याल आ जाना चाहिए कि वैपर प्रेशर डिक्रीज किया इसका मतलब वैपर कम बन रहे हैं तब ही तो वैपर प्रेशर डिक्रीज किया अब वैपर को बढ़ाना है या वैपर को बनाना है या वैप का मतलब यह है घर में प्यूर वाटर रखी प्यूर वाटर को बाइल आप करेंगे ठीक है अच्छे से बॉयल हो जाएगा अब एक चुले पे आप प्यूर वाटर रखेंगे और दूसरे चुले पे आप प्यूर वाटर के साथ साथ चीनी डालेंगे ठीक है तो वह बाला चु जल्दी बॉयल करेगा, वो जल्दी बॉयल हो जाएगा, और जिस बॉयटर में आपने चीनी डाली है, वो लेट बॉयल होगा, क्यूं? कि उस बॉयल में आपने नौन वोलाटायल सल्यूट एड़ कर दिया, ठीक है? अब उसको बॉयल करने के लिए हमें ज़्यादा टंप्रे हो गया यह जल्दी बाइल हो गया यह लेट बाइल हुआ वस यही है concept इसी increase इसी increase in boiling point को जब हम non-volatile solute add कर दें एक pure solvent या volatile solution के बीच इसी increase को हम बोलते हैं elevation in boiling point यही है हमारा concept elevation in boiling point के according ठीक है तो मेरा कहने का मकसद यह कि जब भी हम non-volatile solute एक pure solvent या solution में add करेंगे vapor pressure decrease हो जाएगा vapor कम बनेगे अब vapor बनाने के लिए vapor pressure increase करने के लिए हमें temperature increase करना पड़ेगा that increase in temperature is known as elevation in boiling point अच्छा यहां तक तो clear है अब जब शुरू करते हैं boiling point क्या होता है उसकी definition ठीक है तो boiling point की definition देखिए boiling point की definition क्या कहती है देखिए a to z note आपको learn chemistry with me जो channel है हमारा page बना हुआ है वो instagram page वहाँ पे मिल जाएगा मैं सब यहाँ पे note नहीं करने वाला वहाँ से आप note done कर लीजी जो जो concept है वहाँ सब material आपके लिए academics point of view के according note वहाँ पे upload हुए है तो तो boiling point होता है अच्छे सी definition boiling point की क्या है boiling point एक ऐसा temperature एक ऐसा temperature जिस temperature पे हमारा vapor pressure वेपर pressure किसके बराबर हो जाएगा vapor pressure हमारा बराबर हो जाएगा atmospheric pressure के बराबर ठीक है एक ऐसा temperature जिस temperature पे हमारा vapor pressure हमारी solution का atmospheric pressure के बराबर हो, उस temperature को हम बोलते है boiling point, कुछ अलग सी definition है आपके लिए, इस से पहले वाली definition को छोड़िए, यहां solution में यह definition देखिए, boiling point ऐसा point या ऐसा temperature जिस temperature पे हमारी solution का vapor pressure atmospheric pressure के बराबर हो उस temperature को हम बोलते है boiling point, जरा समझने की कोशिश करेंगे इस बात को, for example, आपने beaker है, आपने एक beaker लिया और beaker को आपने क्या क्या यहां तक fill किया हुआ है, पानी के साथ, यह सारे के सारे water molecule है, ठीक है, यहां तक आपने इसा नहीं होता, कारण क्या है because पानी को इतनी energy नहीं मिली पानी को इतनी heat energy नहीं मिली तो that's why पानी बाइल नहीं हुआ यह आप ऐसा बोल दीजिए कि पानी का जो vapor बनाने का pressure है वो कम है, किस से इसके बाहर atmosphere है और atmospheric gases का pressure होगा atmospheric gases का बाहर से pressure है, atmospheric gases बाहर से pressure apply कर रही है और अंदर का पानी का vapor pressure कम है vapor pressure इसका कम, इसका pressure जएदा that's why अंदर से water के molecule बाहर नहीं जा पा रहे है लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा जब हमारे water का जो vapor pressure होगा वो almost equal हो जाएगा equal से बात होना शुरू हो जाएगी almost equal या vapor pressure हमारे water का atmospheric pressure से जएदा हो जाएगा जैसे ही हमारे water का vapor pressure atmospheric pressure से जएदा हो गया, हमारे water के molecule liquid की surface से evaporate करना शुरू कर देंगे, क्यों? क्योंकि atmospheric pressure अब कम हो गया है अब vapor का pressure जएदा हो गया है तो vapor pressure जब भी equal हो जाए, हमारे लगबग equal हो जाए हमारे atmospheric pressure के या equal से थोड़ा जाएदा हो जाए तो हमारा, हम बोल सकते हैं कि हमारा boiling point आ गया या हम बोल सकते हैं कि हमारे vapor बनना शीरू हो गए है तो ये है boiling point का यहाँ पे concept, जब भी vapor pressure atmospheric pressure से बढ़ गया या equal हो गया almost, तो that point is known as boiling point, I hope ये clear हुआ होगा आपको, तो चलते हैं graph बनाते हैं, यहाँ पे elevation and boiling point का एक graph बनाते हैं और देखते हैं जड़ा graphical representation करके कि हमारी elevation and boiling point है कि actual में, देखिए, मैं करता हूँ मैं अराम से समझने की कोशिश करेंगे आप मैं graph बनाता हूँ, यहाँ पे ठीक है, देखिए आओ, मैं graph बना रहा हूँ यहाँ पे, line for state कीजिए graph बना रहा हूँ, यह इस axis पर में लेता हूँ vapor pressure को इस axis में ले रहा हूँ vapor pressure और इस axis में ले रहा हूँ temperature और temperature आपको Kelvin में लेने है ठीक है इस axis पर temperature है और इस axis पर vapor pressure है अच्छे अब आप जानते हैं कि आपका solvent जो है pure solvent ठीक है pure solvent जो आपका solvent होगा pure solvent उसका temperature जब भी आप बढ़ाएंगे तो उसके vapor बनेंगे उसके vapor बढ़ेंगे उसके vapor जब बढ़ेंगे और vapor pressure भी increase होगा तो vapor pressure और pure solvent का graph ऐसा हो सकता है अराम से ठीक है आप यह मत सोची के graph ऐसा होगा यह जूरी नहीं कि अगर 1 degree temperature बढ़ाया तो 1 degree vapor भी बढ़ेगा ठीक है यह जुरूरी नहीं हो सकता ठीक है अगर एक डिगरी बड़ा temperature एक डिगरी वेपर बना तो ऐसा state line graph तो मैं कह रहा हूँ कि अगर यह जुरूरी नहीं कि temperature और वेपर pressure दोनों directly proportional है ऐसा graph बन सकता है हमारे वेपर pressure का और temperature का pure solvent के लिए तो मैं ऐसा ही graph बनाता हूँ pure solvent के लिए यह देखिए यह बनाया मैंने pure solvent के लिए graph temperature और वेपर pressure का ठीक है अब ज़रा यहां से हमें देख के लग रहा है कि जू जू आप temperature बढ़ाओगे जू जू आप temperature बढ़ाओगे हमारा वेपर का pressure भी बढ़ेगा हमारे वेपर बनेगे हमारे वेपर का pressure भी बढ़ेगा अच्छा ठीक अब आपने क्या करना है एक ऐसी solution लेनी है जिस solution में आपने क्या कर दिया non-volatile solute add कर दिया एक ऐसी solution लीजिए जिस solution में आपने non-volatile solute add किया है अब जिस solution में आपने non-volatile solute add कर दिया definitely उस solution का जो वेपर बनाने का pressure होगा या वेपर बनाने की capacity होगी वो तो decrease हो जाएगी definitely हमारा उसका graph इस graph से इस line से उपर तो होने वाला नहीं है क्योंकि अगर उपर होगा तो वेपर pressure उस solution का ज़्यदा हो जाएगा तो इसका मतलब वो line definitely इस line के नीचे आने वाली है तो मैंने उस line को इस line के नीचे ड्रा किया यह line आप मानिए ऐसी solution की है जिस solution में हमने क्या डाला है non volatile solute add किया हुआ है यह non volatile solute add करने वाला solution का graph है आपको यहाँ तक clear है देखी pure solvent का वेपर pressure definite यहाँ से दिखाई दे रहा होगा कि हर point पे आप इस point पे देखी लीजिए इस point पे देखी यह यह देखी यह है इस point पे इस temperature पे हमारा solution का वेपर pressure यहाँ है और इसी temperature पे आप देखिए हमारे pure solvent का वेपर pressure यहाँ पे है इस temperature पे आपको दिखाई दे रहा है कि हमारे pure solvent का vapor pressure ज्यादा है और को temperature उठा के देख लो इस temperature पे देख लो इस temperature पे हमारी solution का vapor pressure ये है और हमारे pure solvent का vapor pressure ये है किसी भी point पे हमारी solution का जो vapor pressure है वो कम है as compared to हमारे pure solvent उसका कारण ये कि solution में non-volatile solute add कर दिया है इस जगाँ पे हमारा प्रेशर one atmospheric pressure के बराबर है। इस जगाँ पे हमारा pressure one atmospheric pressure और one atmospheric pressure ही तो होता है, atmospheric pressure हाँ, वो ही तो होता है, तो यही तो है हमारा atmospheric pressure, तो हम इस line को ठींच के ले आई यहाँ पे, यही atmospheric pressure, अब देखी, प्योर सॉल्विंट का वेपर प्रेशर प्योर सॉल्विंट का वेपर प्रेशर प्योर सॉल्विंट का वेपर प्रेशर एटमास्फिरिक प्रेशर के बराबर यहां पे है प्योर सॉल्विंट का वेपर प्रेशर पर pure solvent है वेपर बनाए और हम बोर सकते हैं इस temperature is known as boiling point Tb boiling point of pure solvent के रिए not लिख लिए Tb not this temperature is known as boiling point of pure solvent clear है अच्छा अब solution वो वाली solution इसमें non-volatile solute add किया हुआ है non-volatile solute add करने वाली solution का atmospheric atmospheric sorry वेपर pressure atmospheric pressure के बराबर इस stage पर हुआ इस point पर हुआ और ये temperature था जिस temperature पर हमारी non-volatile solute में वेपर्स बनना शिरू हुए तो हम बोर सकते हैं this is Tb boiling point of non-volatile solution boiling point of solution बोल दीजिए ठीक है तो आपको दिखाई तो दे रहा होगा definitely आगे temperature बढ़ रहा है तो Tb मतलब जयदा है as compared to Tb not boiling point of solution जयदा है as compared to boiling point of boiling point of pure solvent और यही जो difference होता है इसी difference को हम बोलते हैं elevation in boiling point और जिसे हम represent करते हैं delta Tbc this difference is known as elevation in boiling point और उसे हम represent करते हैं delta Tbc मुझे अमीद है आपको clear हुआ होगा pure solvent का vapor pressure atmospheric pressure के बराबर इस stage पे हुआ और इस stage पे आपको पता है मैंने कहा था आपको atmospheric pressure से उपर सारी की सारी gases उससे नीचे सारा का सारा liquid form में ठीक है तो यह stage हुए जिस stage पे हमारा क्या हुआ प्योर solid elevation in boiling point और इस stage पे हमारे वैपर बनना शुरू हुए और इस stage पे हमारे solution के वैपर बनना शुरू हुए तो यह है हमारा elevation in boiling point ठीक है तो elevation in boiling point अब experiments हुए बड़े experiment हुए और बड़े experiment से यह clear हुआ कि जो delta Tb होता है वो directly proportional होता है small m की what is small m small m is known as molality small m is known as molality तो बड़े सारे experiment हुए जिस experiment से यह पता चला कि delta Tb is directly proportional to molality ठीक है अब molality क्या है ज़रा यह देखिए molality होती है number of number of moles of solute divided by mass of solvent in kg mass of solvent in kg ठीक है तो यहां से आपको directly पता चल रहा होगा कि जो delta Tb है वो directly depend करता है number of moles of solute पे तो delta Tb अगर directly depend कर रहा है number of moles of solute पे तो इसका मतलब हमारी delta Tb तो है elevation in boiling point ठीक है इसका मतलब हमारा elevation in boiling point a qualitative property है ठीक है तो यहां से हम लिख सकते है delta Tb is directly proportional to m था ना तो directly proportional के sign को हटाया kb एक constant लगाया kb m delta Tb is equal to kb m ठीक है और kb क्या है आप देखिए kb क्या है तो kb हमारा constant है kb है हमारा constant जिसको हम बोलते हैं moral elevation constant कb है हमारा constant और इसको बोलते है moral elevation constant ठीक है एक और नाम भी है अलिवोस्कोपिक constant वो रहने दीजिए तो kb है moral elevation constant अब किसी ने आपको कहा कि kb को define करो तो kb को आप कैसे define करेंगे तो kb को हम define करेंगे इस तरह के से दीखिए kb को हम define करेंगे kb क्या है kb को हम define करेंगे कि जब आप molality let कीजिए m molality को आप put कीजिए one molality को आपने one put किया तो delta tb किसके बराबर आया kb के बराबर या kb किसके बराबर आया delta tb के बराबर आया तो यहां से हम यह बोर सकते हैं कि हमारा molal elevation constant के भी हाँ molal elevation constant is equal to elevation in यह delta tb elevation in boiling point था molal elevation constant is equal to elevation in boiling point when molality alpha solution is taken as unity या one ठीक है तो यह है molal elevation constant की definition elevation in boiling point की हमने सारा का सारा theoretical point हमने खतम कर दिया wherever एक ओर बाज याद रखे डेल्टा tb किसके बराबर होता है delta tb elevation in boiling point किसके बराबर है मैंने graph बनाया अभी मैंने बताया आपको कि यह tb है यह tb not है और यही होता है हमारा delta tb तो delta tb हमारा होता है tb-tb-0 ठीक है तो ये है दूसरा formula तो अब theoretical point हमने सारा खतम कर दिया अब हम शुरू करते हैं इसको derive करना ये formula जिससे हम निकारेंगे सारी-सारी derivation करते हैं वो उसके बाद molecular mass भी हम calculate करेंगे इसका चलिए जितना जादा vapor pressure की levering होगी उतना ही हमारा elevation होगा boiling point का मांते हैं आप इस बाद को जितना vapor का pressure decrease होगा जितना हम non-volatile solute add करेंगे उतना vapor pressure decrease और जितना vapor pressure decrease होगा उतना हमें जैदा boiling point उसका बढ़ाना पड़ेगा उसके vapor को बनाने के लिए तो यहाँ से ये clear हुआ कि जो delta tb है जिसे हम बोलते है elevation in boiling point वो directly proportional है किसके वो directly proportional है हमारे pressure के changing pressure के तो यह हुआ point number first इसे मानिया आप equation number first हमने route slah से पढ़ा है याद होगा अगर आपको route slah में हमने देखा है कि PA किसके बराबर है PA हमारा था PA not zeta इसी दिरके से PB हमारा mole friction के ठीक है तो route lag के according हमने ये भी चीज़ देखी हुई है PB is equal to P not B zeta B तो यह है ना PB is directly proportional to zeta B तो route lag के according हमने ये जाना हुआ है कि जो हमारा change in pressure या pressure होता है या vapor pressure होता है वो zeta B that is mole friction of B के बराबर है इस equation को आप मानिये equation number second अब on equating equation number first and second आपको दिखाए दे रहा है कि delta P delta B बराबर है तो ये भी तो बराबर होगा ठीक है तो यहां से हम conclude करेंगे delta P किसके बराबर है delta P directly proportional है हमारे zeta B के बराबर ठीक है अब directly proportional के sign को हटा ये तो delta T B किसके बराबर होगा हाँ delta T B किसके बराबर होगा तो delta T B हमारा directly proportional के sign को हटाया K रगाया constant K zeta B तो ये हुई हमारी equation equation number इसे आप third मानगें ठीक है K है यहां पे constant अब जाए हम जानते हैं कि जो zeta है zeta होता है mole fraction बात चल रही है B B किसके लिए हम लिखते थे B हम solute के लिए लिखते थे तो zeta B किसके बराबर होगा zeta B that is mole fraction of solute है तो mole fraction of solute है number of mole of solute divided by number of mole of solution और solution में N1 और N2 दोनू होता है ठीक है तो आपको zeta B की जगा ये put करना है तो delta T B is equal to K K into N2 divided by N1 plus N2 प्लेर है equation number fourth मानगें आप इसे अब हम जानते हैं कि qualitative property जो होती है वो non-volatile sorry वो होती है ऐसे solution की जो के dilute solution हो ठीक है तो dilute solution में हम क्या करते हैं आपने solute को neglect कर देते हैं या negligible मानते हैं तो हमने क्या करना है N2 को यहाँ neglect करना है already मैंने बताया भी है आपको ठीक है तो delta T B इसके बराबर होगा delta T B is equal to K into N2 divided by N1 clear है यहाँ तक चली इसके आगे हम देखते हैं आगे क्या है equation number 5 मान लो अब जानते हैं कि यह N2 और N1 क्या है N1 है number of mole of solvent N2 है number of mole of solute तो N1 के लिए number of mole of solvent है तो number of moles किसके बराबर होता है number of mole होता है mass या weight upon molecular mass तो N1 है तो mass of solvent divided by molecular mass of solvent बस N1 को आप लिए आगे इस equation में put कीजिए तो delta T B is equal to K into N2 divided by N1 की जगा आपने put करना है W1 divided by M1 हो गया clear equation number आप मानगे इसे 5, 6 equation number 6 हो गई इसके बाद आप देखे delta T B किसके बराबर है delta T B is equal to K अब इसको लिख सकतो मैं ऐसे N2 divided by W1 into M1 बस इस equation को मैंने लिखा ये है N2, N2, W1, W1 और ये M1 है उपर चला गया M1 हो गया equation 6 है, equation number 7 अब जरा देखे गोर से ये चीज़ क्या है यहाँ पे ये चीज़ क्या है N number of moles to number of moles of solute N2 number of mole of solute divided by mass of solvent number of mole of solute divided by mass of solvent यही तो होती है हमारी molality इसी को तो हम बोलते है molality तो N2 divided by W1 is equal to M और यही है हमारी molality और इसी M को आपने equation number 7 में जैसे ही put करना है तो आएगा delta TB is equal to K small m multiply by M1 ठीक है equation number 8 बन गी यह है हमारी equation number 8 clear है? चलीए अब जरा देखे के इसके आगे हम continue करते है delta TB is equal to K into M multiply by M1 हो चुका चलीए अब हम जानते है के के क्या है के है हमारा constant मानते हैं आप इस बात को मैंने बोला और और देखिए M1 क्या है यहाँ पे M1 क्या है M है हमारा molecular mass of solvent और solvent का molecular mass किसी solvent के लिए constant होता है हर solvent के लिए constant होता है भाई water का molecular mass constant है अब जोरी थोड़ी है कि इस water का molecular mass कुछ और होगा किसी और water का molecular mass कुछ और होगा water का molecular mass 18 होता है ठीक है तो M1 भी यहाँ पे क्या है constant K भी constant है M1 भी constant है अब constant को constant के साथ multiply करेंगे तो एक constant आएगा ठीक है हम जानते हैं और हमने उस constant को कहा kb हमने उस constant को कहा kb अब k into m की जगा पे आपने put कर रहा है kb तो delta tb is equal to kb बचा क्या यहाँ पे? बचा small m kbm और इसी को हमने लिखा delta tb is equal to kbm और इसी equation को हम लिखते थे delta tb is directly proportional to kb ठीक है? और यहाँ से हमने derive किया अपनी elevationing boiling point की derivation को यहाँ से हमने derive किया और more अगर आप देख लीजिए kb यहाँ से आप देखिए delta tb delta tb is equal to kb और यह क्या है? molality, molality क्या होती है? number of moles of solute होती है number of moles of solute और divided by mass of solute in casey तो सामने सामने आपको दिखाई दे रहा है delta tb molar elevation constant directly proportional है number of moles of solute के तो molar elevation constant अगर directly proportional है number of moles of solute के इसका मतलब हमारी यह qualitative property है तो यह हुई हमारी derivation इसके बाद हम finally molecular mass of solute calculate करेंगे तो हमारे slabers के according चल रहा है सारा का सारा unit तो हम देखेंगे calculation of molecular mass of solute ठीक है calculation लिखी है mass of solute molecular mass of solute ठीक है और molecular mass of solute है तो m2 लिखेंगे अगर molecular mass of solute होता तो m1 लिखेंगे चलिए molality क्या होती है जड़ा बताइए अराम से molality होती है number of mole of solute that is n2 divided by mass of solvent in kg mass that is weight of solvent है तो 1 solute के लिए 2 solvent के लिए 1 in kg अगर gram में होता तो gram में होता तो आप क्या करते है 1000 से multiply करते है तो मैं लिख रहा हूँ mass of solvent in gram multiply by 1000 तो हो गया ना morality का formula ठीक है moreover हम जानते है n2 क्या है n2 है number of mole of solute और number of mole of solute किसके बराबर होता है mass of solute divided by molecular mass of solute ठीक है n1 होता तो mass of solvent divided by molecular mass of solvent पास जहाँ n2 है वहाँ ये पुट कर दीजी molality किसके बराबर निकल के आएगा molality निकल के आएगा w2 into m2 या ऐसा लिखे w2 into sorry divided by m2 multiply by 1000 divided by w1 ये gram में है ठीक है बस ये हुआ molality का formula देखिए आपने पढ़ा भी हुआ lecture number second में ये सब कुछ first में आएशे second में है देखिए second में ठीक है अब जरा हमने आभ ये भी देखा जो delta tb है वो किसके बराबर होता है kb into m जहाँ आपका m है वहाँ आप ये पुट कर दीजी तो यहाँ पर आएगा delta tb is equal to kb multiply by w2 divided by m2 into thousand divided by w1 हमें निकालना है m2 तो m2 को ले आए इधर और delta tb को ले जाए यहाँ पर तो हम निकालेंगे हम लिखेंगे m2 हम लिखेंगे m2 m2 किसके बराबर है kb into w2 into thousand divided by delta tb इसके जगा पर आगया delta tb into w1 बस यह है हमारा molecular mass निकालने का formula इस formula को put करके आप सारी की सारी terms को put करेंगे तो आपका molecular mass आपके salute का निकल जाएगा moreover यहाँ से हमें यह भी पता चल रहा है जो हमारा molecular mass आप सल्यूट का वो inversely proportional होता है elevation in boiling point की तो यहाँ पे हमारी second quality property elevation in boiling point खतम होती है तो कैनल को subscribe करें share करें and like करें Thank you